हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। AIR FORCE SCHOOL अवदी से वैकेंसी का नया नोटिफिकेशन, जिसमें रेगुलर यानी पर्मानेंट टीचर की वैकेंसी आई हुई है। इसमें कोई जो है आप लोगों को फीस नहीं देनी है आवेदन करते समय, CTET भी जो है नहीं चाहिए। आयु की यदि हम बात करें तो 21 से लेकर 50 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा में छूट भी जो है इसमें एस सी, एस टी और वुमेन कैंडिडेट को रहती ही है। लास्ट डेट जो है आवेदन करने की, यानी आवेदन, अ, एप्लीकेशन फॉर्म पहुंचने की लास्ट डेट जो है वो 3 नवंबर है। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर कहाँ से जो है नोटिफिकेशन देखना है। AIR FORCE SCHOOL अवदी, इसमें न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन में आप लोगों को यहाँ दिखेगा करियर ऑप्शन, यहाँ पर मोर पर क्लिक कर लेंगे तो ये पूरा नोटिफिकेशन जो है आपके सामने आ जाएगा। रेगुलर बेस पर वैकेंसी है, जो वैकेंसी आई हुई है टीजीटी सोशल स्टडीज़ की, ठीक है। तो एसएसटी के जो कैंडिडेट हैं, अ, एक और वीडियो बनाया गया था मेरे द्वारा सैनिक स्कूल की वैकेंसी, वहाँ पर भी जो है टीजीटी सोशल स्टडीज़ की ही वैकेंसी आई हुई थी। यदि आप सोशल साइंस के टीचर बनना चाहते हैं तो पिछला वीडियो भी देखिएगा, हो सकता है कि आप लोग वहाँ आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर आप देख लें, AIR FORCE SCHOOL अवदी के लिए अगर टीजीटी सोशल साइंस के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं तो सैलरी यहाँ पर 33,000 और annual increment of rupees 1,000 every year up to rupees 43,000, ठीक है। अब देख लेते हैं कि इसमें केवल टीजीटी सोशल स्टडीज़ की ही वैकेंसी है, एक वैकेंसी है, तो इसको नहीं पढ़ना है, ये जो है वो पुराना है। नीचे यहाँ पर नोटिस में जो है वो बिल्कुल नया फ्रेश एडवर्टीजमेंट पूरा है। तो यहाँ पर टीजीटी सोशल साइंस की जो रेगुलर पोस्ट है, पर्मानेंट पोस्ट है, इसमें मास्टर डिग्री या फिर आपने स्नातक किया हो, बैचलर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में होनी चाहिए। और इनमें से क्योंकि ये ऑप्शन हमेशा जो है रहते ही हैं एसएसटी के लिए कि एनी टू और out of history, geography, economics और पॉलिटिकल साइंस, इनमें से दो सब्जेक्ट आपके, अ, होने चाहिए ग्रेजुएशन लेवल पर, जिसमें एक हिस्ट्री या एक ज्योग्राफी ज़रूर हो। यानी अगर आपके पास स्नातक में तीनों साल आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो हिस्ट्री के साथ में जो है ज्योग्राफी हो सकती है, इकोनॉमिक्स हो सकता है, पॉलिटिकल साइंस हो सकता है, ठीक है। अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ा है स्नातक में, ग्रेजुएशन में, तो ज्योग्राफी के साथ में हिस्ट्री हो सकता है, इकोनॉमिक्स होता, हो सकता है और पॉलिटिकल साइंस, ठीक है। बीएड आपका होना चाहिए इसमें कंप्लीट। 21 से लेकर 50 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, तो एज में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Women candidate, physically challenged candidate, इनको जो है छूट हमेशा रहती है AIR FORCE SCHOOL में 5 साल की। और जो पहले से ही पढ़ा रहे हैं तो उनको तो और भी ज़्यादा जो है यहाँ पर आयु सीमा में छूट दी जाती है।
जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट होंगे मे सबमिट देयर रिज्यूम, अपना रिज्यूम आप लोगों को और अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी photocopy, passport size photograph या तो पोस्ट कर दें, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट, या फिर आप स्कूल में जाकर भी सबमिट करवा सकते हैं। ठीक है, तो आप जो हैं कोई भी तरीका अपना सकते हैं अगर आप आवेदन करने के इच्छुक हैं। लास्ट डेट जो है वो 3 नवंबर 2024 है। एड्रेस आपका रहेगा जो कि आप एनवलप के ऊपर लिखेंगे, principal AIR FORCE SCHOOL Avadi D C three Chennai fifty five. तो ये स्कूल जो है वो चेन्नई में है। रिटन टेस्ट होगा, फिर इंटरव्यू रहेगा, डेमो क्लास रहेगी, यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस में बताया गया है और जो कि कंडक्ट करवाया जाएगा लास्ट वीक ऑफ नवंबर 2024। अभी जो है वैकेंसी तो एक केवल एक सब्जेक्ट की ही आई है, लेकिन वो एक सब्जेक्ट में कोई भी कैंडिडेट हो सकता है एसएसटी का, जो भी आवेदन करने के इच्छुक हैं, क्योंकि सैलरी आप देख ही रहे हैं काफ़ी अच्छी सैलरी है। विदाउट CTET आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस भी जो है यहाँ पर नहीं चाहिए। आयु सीमा भी जो है आप लोगों को दिखाई दी है। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है कि कंप्यूटर एप्लीकेशन की नॉलेज हो, read write communicate in Hindi, CTET या एस टेट क्वालिफाई हो, ज़रूरी नहीं है। अगर आपने CTET क्वालिफाई नहीं किया है, एस टेट क्वालिफाई नहीं किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि चाहे एक वैकेंसी ही क्यों ना हो या दो वैकेंसी ही क्यों ना हो, सब्जेक्ट अगर किसी कैंडिडेट का है और वो अप्लाई करना चाहते हैं, जॉब पाना चाहते हैं, तो बिल्कुल उन लोगों को बताना चाहिए। ठीक है, अगर आपका सब्जेक्ट नहीं है तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी किया करें, ताकि आप लोगों के जो फ्रेंड्स हैं, रिलेशन में हैं, शायद उनको जो है इस वैकेंसी की ज़रूरत रहे। तो ये अवधि जो है कहाँ है, AIR FORCE SCHOOL अवधि चेन्नई में है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट राज्य की वैकेंसी जारी होगी, आप लोगों को बताई जाएगी वीडियो के माध्यम से। बने रहें चैनल पर। Thank you.